जोई जोगननात आवर चैनल नेमीच हाइटेक सर्वे तो आज हम लोग देखेंगे कि REM एक अप्शन है सोक्या CX105 मोडल में तो उसमें से क्या करते हैं हम लोग REM remote elevation method उसमें से हम लोग vertical height find out कर सकते हैं तो कैसे देखिए तो यह जो दो पॉइंट है यह देखिए यह जो देखिए यह जो दो पॉइंट है यह एक पॉइंट और यह जो एक पॉइंट है यह दोनों पॉइंट का बीच में total कितने vertical मतलब कैसे यह point और यह point यह दोनों पॉइंट के अंदर कितने वर्तिकल Hiड हो रहा है हम लोग अभी मेजरस करेंगे तो मेजरीबन करने के लिए यहां पर इस संथius मेंट पीजी मेंट पड़ रेस पर है ऑभी तो यहां पर आर एम लिख़्ा है आरी एम प्रवाशन मेजरमेंट तेन उसके बाद हम लोग क्या करेंगे नहीं एंटर प्रेस करेंगे प्लेंटर करेंगे यहां पर देखें, OCC Orientation लिखा रहा है, REM लिखा रहा है, OCC Orientation का मतलब, जैसे स्टार्टिंग से हम लोग Station Point देते हैं, बैक साइट Point देते हैं, देन उसके बाद, जाके हम लोग कर सकते हैं, नहीं तो यह जो REM option में, यह Direct हम लोग कर सकते हैं, कोई एक, दोटो Point का हम लोग Direct कर सकतें, तो देखें, अभी मैं क्या करूँगा, यह जो REM option अभी फिलाल Select है, देन उसके बाद जाका मैं Direct क्या करूँगा, ना Enter करूँगा, एंटर करने के बाद, देखें, यहां पर Height मांग रहा है, तो यह जो Height और भी हम लोग Height, Leisure Mode में मैं अभी Leisure Mode में कर रहा हूँ, तो इसलिए यह Zero रख रखना पड़ेगा, नहीं तो अगर मैं Prism use करता, तो यहां पर Prism का Height जीतना भी आथा, उसको मुझे डालना पड़ता है, तो अभी फिलाल में Zero डालूँगा, देन उसके बाद OK करूँगा, OK करने के बाद यहां पर देखिए, RIA में Option आ रहा है, then Measurement Option आ रहा है, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, Measurement करेंगे, Point को Sight करके, कोई एक जो दो टो Point में दिखाए था, कोई एक Point को Sight करके, हम लोग Measurement करेंगे, तो अभी देखिए, मैं एक Point को Sight कर रहा हूँ, जो Point No.2 को, मैं अभी Sighting किया, Sighting करने का बाद, अभी मैं Measurement करूँगा, OK, एफ़र Measurement करूँगा, एफ़र को, अभी देखिए, Measurement ने Measurement लिया, Measurement लेने का बाद, अभी मैं क्या करूँगा, Second Point को, मैंशिन को, Second Point तक, जो Point No.2 है, Second Point को, Target करूँगा, मैं, यह जो Second Point है, Second Point को Target करके, अभी Measurement करूँगा, Measurement करने का बाद, जो भी जितना आएगा, Elevation का Height सब, हम लोग को पता चल लाएगा, तो देखिए, अभी यहाँ पे, जो R.E.M. लेखा है, तो यह R.E.M. के उपर, अभी मुझे, क्लिक करना पड़ेगा, क्लिक मतलब प्रेस करना पड़ेगा, प्रेस करने के बाद, जाके मुझे, कितना Hide है, पता चल लेगा, तो देखिए, अभी यह जो उपर लिखा है, H.T. H.T. मतलब Hide है, Hide, दोनों Point के बीच में, कितना Hide है, Total, ना, यहाँ पर देखिए, 0.520 Hide है, ओके, देन उसके बाद, Distance कितना है, Slope Distance, 1.1.something, Slope Distance है, तो ऐसे करने क बाद, इसको Stop करना पड़ता है, तो ऐसे Stop कीजिए, Stop करने क बाद, देखिए, यहाँ पर Hide पता चला, Slope Distance पता चला, Angle, यह सब हम लोग को पता चलता है, Thank you.